अगर आप टैरो में ऑकल्ट में अपना करियर बनाना चाहते हैं या फिर अदरवाइज भी आपका बहुत इंटरेस्ट है, आप सीखना चाहते हैं, we have a tarot certification course जिसमें A to Z about tarot आपको सीखने को मिलेगा। इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हैं। और इसी से ही रिलेटेड अगर आपके मन में कुछ सवाल हैं, कुछ डाउट्स हैं जो क्लियर नहीं हो पा रहे हैं, I also have a free webinar on this, आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। इसका लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आपके जो भी डाउट्स हैं, जो भी सवाल हैं वो क्लियर हो जाएंगे, या फिर आप डायरेक्टली हमें स्क्रीन पे दिए हुए नंबर पे कॉल भी कर सकते हैं। तो जो भी आपके लिए कन्वीनियंट है वो आप कर सकते हैं। हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए मई 2024 की Love Tarot Reading. तो अगर आप जानना चाहते हैं कि मई मंथ में आपके Partner की क्या एनर्जीज होंगी, आपकी क्या एनर्जीज होंगी, फाइनली मई मंथ में क्या होगा, तो ये रीडिंग आपके लिए है। और इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी शुरू करते हैं मई 2024 की Love Tarot Reading. कैंसेरियंस, आप लोगों के लिए देखें कि मई 2024 में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है। मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट ऑफ कार्ड्स में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट ऑफ कार्ड्स में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे and third set of cards में हम देखेंगे कि फाइनली मई मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है द मून। और ये कार्ड कहता है कि कुछ टाइम से या फिर मई स्टार्टिंग में किसी चीज़ को लेकर एक फियर, एंग्जाइटी, रेस्टलेसनेस आप महसूस करते हुए दिख रहे हैं। और देखिए सब कैंसेरियंस के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे, लेकिन मून का कार्ड कहता है बहुत ज़बरदस्त एक कन्फ्यूजन भी रहती हुई दिख रही है, कहीं एक क्लैरिटी नहीं है, आपको समझ में नहीं आ रहा कि चीज़ें किस डायरेक्शन में जा रही हैं या फिर आपको इस सिचुएशन में क्या करना चाहिए। तो देखिए इस तरीके की एनर्जीज कहीं फिर से मैं कहूँगी कुछ टाइम से या मई स्टार्टिंग में रहती हुई दिख रही हैं। डीपर लेवल के लिए द यंग ब्राइड का कार्ड कहता है कि कुछ चीज़ों के लिए हो सकता है आपने अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट को कॉम्प्रोमाइज़ किया। इनफैक्ट देखिए मिड मई तक ही आप किसी चीज़ को लेकर ओवर अपने Partner को कन्विंस करते हुए दिख रहे हैं या फिर ओवर you know एक आस्किंग वाली एनर्जीज में रहते हुए दिख रहे हैं। व्हेन आई से आस्किंग मतलब किसी चीज़ को चाहते हुए दिख रहे हैं, किसी चीज़ को एक्सपेक्ट करते हुए दिख रहे हैं। ये सब कैंसेरियंस के लिए डिफर करेगा, लेकिन डीपर लेवल के लिए फुलनेस का कार्ड कहता है आप अपने Partner का अटेंशन, अपने Partner का साथ, अपने Partner की कंपेनियनशिप बहुत ज़्यादा मन ही मन चाह रहे हैं। और कुछ कैंसेरियंस के लिए हो सकता है Partner के साथ मैरिज चाह रहे हैं, एंगेजमेंट चाह रहे हैं, लिव इन चाह रहे हैं, लॉन्ग टर्म चाह रहे हैं और इसी के लिए आप अपने Partner को बहुत ज़्यादा कन्विंस कर रहे हैं या फिर कोई भी और चीज़ हो सकती है। कहीं ओवरऑल के लिए देखिए आप अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट को भूलते हुए उनको कन्विंस करते हुए दिख रहे हैं। और कितनी बारी कैंसेरियंस मैंने देखा है जब कोई इंसान किसी से प्यार करता है अपना अस्तित्व, अपनी आइडेंटिटी, अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट को भूल जाता है। सिर्फ और सिर्फ एक ही चीज़ माइंड में रहती है, बस Partner का साथ मिल जाए, उनकी अटेंशन मिल जाए। और कहीं इसीलिए हम कितनी बारी ओवर एक्सप्रेसिव हो जाते हैं, ओवर you know उनको लव करते हैं, ओवर उनके लिए चीज़ें करते हैं, ओवर उनकी केयर करते हैं और कहीं जो चीज़ हम अपने Relationship को सेव करने के लिए, बचाने के लिए, Partner की अटेंशन, उनका लव चाहने के लिए कर रहे होते हैं, एक्चुअली वही चीज़ हमारे Relationship को ख़राब कर रही होती है। और मैं आपको यही कहूँगी कि अगर आप अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट को मेंटेन करते हैं, अगर आप किसी भी चीज़ को ओवर नहीं करते हैं, यहाँ पर मैंने ऐसे किसी भी चीज़ को ओवर नहीं करते हैं, मतलब ओवर एक्सप्रेस नहीं करते हैं अपना लव, ओवर केयर नहीं करते हैं, ओवर उनको किसी चीज़ के लिए कन्विंस नहीं करते हैं, तो आप Relationship को एक्चुअली बेटर कर पाएंगे, चीज़ों को बेटर कर पाएंगे। और अगर आपके Partner ने आपके साथ रहना है तो वो रहेंगे, नहीं रहना है तो नहीं रहेंगे, लेकिन ओवर करने से कभी भी चीज़ें ठीक नहीं होती हैं। देखिए, खाने में नमक बहुत अहम होता है, लेकिन अगर हम एक चम्मच की बजाय उसमें 20 चम्मच नमक डाल देंगे तो वो खाना ख़राब होता है। ज़्यादा नमक डालने से खाना कभी भी स्वादिष्ट नहीं होता, इसके बावजूद कि नमक बहुत अहम है खाने में। तो इस चीज़ का ख्याल रखें। और कहीं देखिए, अगर मैं आपके कार्ड्स देखूं तो एंड में मैं इस चीज़ की रियलाइजेशन आपको होती हुई दिख रही है। जो भी आपकी एक कंफ्यूजन वाली एनर्जीज हैं, जहाँ पे आप अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट को नहीं मेंटेन कर पा रहे हैं, जहाँ पे लिटरली हो सकता है कुछ कैंसेरियंस बेगिंग वाली एनर्जीज में रह रहे हैं, कोई चीज़ बहुत ज़्यादा चाह रहे हैं, मांग रहे हैं, वो एनर्जीज कहीं मिड मई तक रहती हुई दिख रही हैं। एंड मे के लिए एस ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहता है कि आप काफ़ी लॉजिकल होते हुए दिख रहे हैं या फिर इमोशंस, फीलिंग्स को साइड में रखते हुए माइंड से चीज़ों को डील कर रहे हैं, थोड़े से ब्लंट, थोड़े से स्ट्रेट फॉरवर्ड होते हुए दिख रहे हैं और फिर से मैं कहूँगी थोड़ा माइंड से चीज़ों को डील करते हुए दिख रहे हैं। डीपर लेवल के लिए कॉन्टेम्पलेशन का कार्ड कहता है कि हो सकता है एंड मे में आप भी थोड़ा सा विड्रॉ करें या फिर थोड़ा एक बहुत ज़्यादा चीज़ों को लेकर सोच रहे हैं, समझ रहे हैं और कहीं इसीलिए फिर से मैं कहूँगी लॉजिकली चीज़ों को डील कर रहे हैं, कहीं इमोशंस, फीलिंग्स, सेंटिमेंट्स एंड में में मिसिंग रहते हुए दिख रहे हैं। बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड, ब्लंट होके बातचीत भी Partner के साथ करते हुए दिख रहे हैं, आपकी तरफ से एक कम्युनिकेशन भी रहता हुआ दिख रहा है। और अब देखते हैं कैंसेरियंस की आपके Partner की क्या एनर्जीज हैं। तो देखिए, आपके Partner के लिए यहाँ पे मिस्टिकल यूनियन का कार्ड कहता है कि मन ही मन शायद आपके Partner को लग रहा है कि भाई आप दोनों का यूनियन पॉसिबल नहीं है, आप दोनों का मिलना लॉन्ग टर्म में पॉसिबल नहीं है और इसीलिए यहाँ फिर अदरवाइज भी कुछ चीज़ों को एंड करके एक नई बिगनिंग तो करना चाह रहे हैं लेकिन कर नहीं पा रहे हैं। अब देखिए, ये एंडिंग बिगनिंग सब कैंसेरियंस के Partner के लिए डिफर करेगी।
कुछ के लिए हो सकता है जो भी इश्यूज मसले हैं आप दोनों के बीच में उसको एंड करके नए सिरे से आपके साथ एक बिगनिंग करना चाह रहे हैं, एक शुरुआत करना चाह रहे हैं, लेकिन नहीं कर पा रहे हैं। और फिर से कहूँगी इसके लिए सब कैंसेरियंस के Partner के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे, लेकिन मिस्टिकल यूनियन का कार्ड कहता है कि मन ही मन उनको ऐसे लगता है कि भाई फ्यूचर में आप दोनों का साथ होना, आप दोनों की मैरिज, एंगेजमेंट या फिर इस तरीके की चीज़ें पॉसिबल नहीं हैं। और शायद इसीलिए देखिए अवेयरनेस का कार्ड कहता है जो भी इश्यूज आप दोनों के बीच में चल रहे हैं उनको ठीक करना चाह रहे हैं, उनको रिजॉल्व करना चाह रहे हैं, लेकिन साथ ही साथ बहुत एक गुस्सा, बहुत एक फ्रस्ट्रेशन भी उनकी तरफ से रहती हुई दिख रही है। हो सकता है कि अभी तक वो बहुत ही पेशेंस के साथ, बहुत ही लविंगली, बहुत ही कंपैशनेटली चीज़ों को डील कर रहे थे। आप दोनों के बीच में ऐसी सिचुएशंस थी जिसमें उनका गुस्सा होना, उनका फ्रस्ट्रेट होना बहुत जस्टिफाइड था, बहुत नॉर्मल था, लेकिन फिर भी वो बहुत लविंगली चीज़ों को डील कर रहे थे। और कहीं मिड मे में उनकी ये पेशेंस ख़त्म होती हुई दिख रही है, उनका ये सब्र ख़त्म होता हुआ दिख रहा है। एंड कहीं you know बहुत फ्रस्ट्रेट होते हुए दिख रहे हैं, एक बहुत गुस्सा उनको आता हुआ दिख रहा है। एंड चैरियट रिवर्स का कार्ड भी कहता है कि चीज़ों का कंट्रोल अपने हाथ में लेकर आगे बढ़ना चाह रहे हैं, मूव ऑन करना चाह रहे हैं, नहीं कर पा रहे हैं। आइडेंटिफिकेशंस का कार्ड कहता है शायद उनको इस चीज़ की रियलाइजेशन है कि उनको इतना हार्ड नहीं होना चाहिए, उनको थोड़ा सॉफ्ट होना चाहिए, उनको बहुत डेलिकेटली चीज़ों को डील करना चाहिए। और शायद मन ही मन ऐसा वो करना भी चाह रहे हैं, बहुत डेलिकेटली चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं, लेकिन मुझे नहीं लगता कि स्पेसिफिकली मिड मे में वो ऐसा कर पा रहे हैं। और इनफैक्ट एंड मे के लिए भी द चैरियट रिवर्स का कार्ड उनकी तरफ से रफ रैश वाली एनर्जीज रिप्रेजेंट कर रहा है। और अब देखते हैं कैंसेरियंस की मे मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए मई स्टार्टिंग के लिए डिसेप्शन का कार्ड कहता है जो भी आप दोनों के बीच में हो रहा है, जो भी आप दोनों की एनर्जीज हों, कहीं मन ही मन एक चीटिंग वाली एनर्जीज आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक महसूस कर रहे हैं। अब देखिए मैंने हमेशा अपने वीडियोस में बोला है चीटिंग हमेशा ही थर्ड पार्टी या रोमांटिक ट्रायंगल नहीं होता है। अगर आपके Partner ने आपसे झूठ बोला या आपने आप अपने Partner से झूठ बोला या ट्रांसपेरेंसी किसी भी लेवल पे नहीं मेंटेन करी तो वो भी चीटिंग होती है। तो इस तरीके का एक you know jealousy, एक जैसे बोलते हैं यूज्ड वाली भी फीलिंग आप दोनों में से किसी को हो सकती है। जैसे सामने वाले ने मेरा इस्तेमाल किया, सामने वाले ने मुझे वैल्यू नहीं किया, सामने वाले ने मुझे फॉर ग्रांटेड लिया, तो इस तरीके की एनर्जीज इस Relationship में रह रही हैं। आप दोनों ही अपने अपने लेवल पे महसूस कर सकते हैं या फिर आप दोनों में से कोई एक महसूस कर रहे हैं। एंड पेज ऑफ कप्स का कार्ड कहता है सरफेस लेवल पे हो सकता है कि एक दूसरे से कनेक्ट कर रहे हैं, थोड़ी बहुत आपकी बातचीत हो रही है, या अगर आप दोनों you know एक दूसरे की तरफ से मैसेज, फ़ोन कॉल, ईमेल का इंतज़ार कर रहे हैं तो आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक दूसरे जन को मैसेज, ईमेल, फ़ोन कॉल करते हुए दिख रहे हैं। लेकिन डीपर लेवल के लिए मन ही मन स्पेसिफिकली मई स्टार्टिंग में बहुत ग्रेट आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक नहीं महसूस करते हुए दिख रहे हैं। मिड मई में कहीं किसी लेवल पे चीज़ें बेह-, बेहतर होती हुई दिख रही हैं। क्वीन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहता है बहुत करेजियसली, बहुत बोल्डली अपने लिए स्टैंड ले रहे हैं और जो भी एक्शन इनिशिएटिव्स रिक्वायर्ड हैं वो लेते हुए दिख रहे हैं। ये आप दोनों में से किसी की भी एनर्जीज हो सकती हैं, लेकिन यहाँ पर क्वीन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड है तो जो फीमेल है इस Relationship में वो ज़्यादा एक्टिवली you know stand ले रही हैं या फिर एक्शन इनिशिएटिव्स ले रही हैं। टचिंग वन अनदर का कार्ड कहता है कि एक दूसरे का साथ आप दोनों ही मन ही मन चाहते हुए दिख रहे हैं, कंपेनियनशिप चाहते हुए दिख रहे हैं, फिजिकल कनेक्ट चाहते हुए दिख रहे हैं और कहीं फिर से कहूँगी चीज़ों को बेटर करना चाह रहे हैं, रिजॉल्व करना चाह रहे हैं। आप दोनों में से किसी की तरफ से भी इनिशिएटिव हो सकता है, लेकिन फीमेल जो है इस Relationship में उनकी तरफ से एक इनिशिएटिव ज़्यादा रहता हुआ दिख रहा है। फिर से कहूँगी जनरल रीडिंग है तो हम बहुत स्पेसिफिकली नहीं बोल सकते कि खाली फीमेल ही हैं जो एक्शन इनिशिएटिव्स ले रही हैं चीज़ों को इम्प्रूव करने के लिए। जिनकी फेमिनिन एनर्जीज हैं आप दोनों में से या फिर कोई भी हो सकता है। लेकिन देखिए एंड में के लिए immature energies and the high priestess reverse के कार्ड कह रहे हैं कि कहीं आप दोनों के बीच में चीज़ें रिजॉल्व होती हुई नहीं दिख रही हैं, कहीं इश्यूज सॉल्व होते हुए नहीं दिख रहे हैं और इसके लिए सब कैंसेरियंस और उनके Partner के के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे। लेकिन यहाँ पर इमेच्योर एनर्जीज, यूथफुल फॉली का कार्ड कहता है कि आप दोनों में से कोई एक काफ़ी इमेच्योर तरीके से चीज़ों को डील कर रहे हैं, एक बचकाना सा बिहेवियर हो रहा है, थोड़े से इम्पल्सिव हो रहे हैं, थोड़ी सी जल्दबाजी कर रहे हैं, सब्र नहीं रख रहे हैं। और फिर से मैं कहूँगी एक बचकानी सी एनर्जीज, एक चाइल्डिश बिहेवियर, एक इमेच्योर एनर्जी ज़्यादा रहती हुई दिख रही हैं और बहुत ज़्यादा आप दोनों के बीच में बातचीत नहीं हो रही या उतना इंटरेक्शन नहीं हो रहा, या फिर मैं बोलूँगी कि मीनिंगफुल कॉन्वर्सेशंस नहीं हो रहे। आप दोनों में से कोई एक हो सकता है दूसरे जन से कोई चीज़ छुपा रहे हैं, सीक्रेसी मेंटेन कर रहे हैं, विड्रॉ कर रहे हैं, बहुत एक्टिवली एक दूसरे की एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व होते हुए कहीं एंड में में आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक नहीं रहते हुए दिख रहे हैं। तो ये था कैंसेरियंस आप लोगों के लिए मई 2024 की लव टैरो रीडिंग। और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।